तो बच्चों, हम बात कर रहे हैं अध्याय एक, अंश पूंजी के लिए लेखांकन, जिसमें हम आज बात करेंगे अंशों का पुनर्निर्गमन और साथ ही साथ देखेंगे आपकी पाठ्य पुस्तक का उदाहरण संख्या 14, उदाहरण संख्या 16 और साथ ही साथ उदाहरण संख्या 17। 14 को हमने पिछले वीडियो में क्रम को तोड़ दिया था, 14 को ना समझाकर 13 और 15 को ही समझा था, क्योंकि 14 में आपको ये कहा गया था कि इसमें पुनर्निर्गमन को लिया गया है, इसे हमने यहाँ पर पुनर्निर्गमन के साथ इसे शामिल किया है। तो आइए शुरू करते हैं अंशों का पुनः निर्गमन। अंशों का पुनर्निर्गमन क्या है? आपने देखा कि कंपनी सामान्य जनता में पूंजी जुटाने के लिए पहले अंशों का निर्गमन करती है। यदि कोई अंशधारी अपनी किश्तों को चुकाने में चूक करता है, अपनी किश्तें समय पर नहीं देता है, तो कंपनी उसे नोटिस देने के बाद उसके अंशों का हरण कर लेती है, यानी कि उसकी सदस्यता को समाप्त कर देती है। इसके बाद अगर बात की जाए तो कंपनी उन हरण किए गए अंशों को किसी अन्य व्यक्ति को वापस से बेच सकती है, वापस से उसे जारी कर सकती है। ये ही अंशों का पुनः निर्गमन कहलाता है। निर्गमन दो तरीके से किया जा सकता था, अंशों का सममूल्य पर निर्गमन और अंशों का प्रीमियम पर निर्गमन। सममूल्य का मतलब जो अंकित मूल्य तय किया गया उस मूल्य पर जारी किया जाए, प्रीमियम का मतलब अंकित मूल्य से ज्यादा पर जारी किया जाए। लेकिन पुनः निर्गमन तीन तरीके से किया जा सकता है, अंशों का सममूल्य पर निर्गमन, प्रीमियम पर निर्गमन और बट्टे पर भी पुनः निर्गमन किया जा सकता है। बट्टे से मतलब अंश का जो अंकित मूल्य है उससे कम मूल्य पर जारी किया जाए। लेकिन बट्टे के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपको ध्यान रखनी है कि पुनर्निर्गमन पर ज्यादा से ज्यादा बट्टा उतना दिया जा सकता है जितना हरण के समय कंपनी ने जब्त किया है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप सभी जानते हैं कि जब कंपनी अंशों का हरण करती है तो कुछ ना कुछ राशि अंशधारी की जब्त करती है, तो उन हरण किए गए अंशों को जब कंपनी पुनः निर्गमित करेगी तो पुनः निर्गमित करते समय उतना बट्टा कंपनी दे सकती है जितना कंपनी ने पहले वाले अंशधारी का जब्त किया है। ये अधिकतम है, बट्टा इससे कम हो सकता है लेकिन इससे ज्यादा कभी नहीं होगा। आइए, कंपनी के संचालक हरण किए गए कंपनी के संचालक हरण किए गए अंशों को वापस से क्या करते हैं, जारी करते हैं, तो किसी सदस्य या अन्य को पुनः निर्गमित कर सकते हैं। यह पुनर्निर्गमन सममूल्य, प्रीमियम और बट्टे पर भी हो सकता है। सममूल्य, प्रीमियम और साथ ही साथ बट्टे पर भी इसको क्या कर सकते हैं, जारी कर सकते हैं। किंतु बट्टा हरण के समय जब्त की गई राशि से अधिक नहीं हो सकता। वेरी इंपॉर्टेंट, जितना जब्त किया है हरण करते समय पुनर्निर्गमन के समय आप अधिकतम उतना बट्टा दे सकते हैं। वन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है, पुनर्निर्गमन पर अधिकतम बट्टे की दर बताइए। बिल्कुल ऐसे ही पूछा जाता है, दर बताइए, लेकिन आप कहेंगे हरण के समय जितनी राशि जब्त की गई है।
पुनः निर्गमन के पश्चात यदि अंशहरण खाते में कोई शेष रहता है, आपने जो जब्त राशि की है उसे आप शेयर फॉरफिटेड में डालते हैं, आपने अंशों का पुनः निर्गमन कर दिया और उसके बाद भी अंशहरण खाते में यदि कोई राशि बचती है, यानी आपने बट्टा जितनी राशि जब्त की है उससे कम दिया है, तो फिर जो राशि बचेगी उसे कैपिटल रिजर्व में ले जाया जाएगा। इसे आप इस तरह समझें, मैंने 100 अंशों का हरण किया है जिस पर तीन रुपए प्रति अंश के हिसाब से मैंने जब्त किए हैं, ऐसा मान लें, यानी मैंने तीन सौ रुपए जब्त किए हैं। इन अंशों को जब पुनर्निर्गमित मैंने किया है तो दो रुपए बट्टा प्रति अंश दिया है, तो तीन सौ रुपए टोटल जब्त किए गए। अंशहरण खाते में कितने शेष होगा? सौ गुणा तीन, तीन सौ। इसमें से काम में कितना लिया, क्योंकि पुनर्निर्गमन पर, पुनर्निर्गमन यदि आप बट्टे पर करेंगे तो वो आप इसमें से काम में ले सकते हैं। तो मैंने कहा मैंने 100 अंशों को दो रुपए बट्टे पर जारी किया, 200। इसका मतलब अभी भी अंशहरण खाते में पुनः निर्गमन के बाद 100 रुपए शेष बचेंगे। तो इस शेष को किस खाते में ले जाया जाता है? कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ले जाया जाता है। तो यहाँ दो छोटे-छोटे अच्छे प्रश्न बने हैं। पुनर्निर्गमन के समय अधिकतम बट्टा जब्त राशि तक दिया जा सकता है। पुनः निर्गमन के पश्चात अंशहरण खाते में यदि शेष हो तो उसे काय में लेकर जाएंगे? कैपिटल रिजर्व में लेकर जाएंगे। पुनः निर्गमन का मतलब आप सभी समझ चुके होंगे। अब आगे बढ़ते हैं पुनर्निर्गमन की प्रविष्टियां। यदि सममूल्य पर निर्गमन किया जाए तो bank account debit to share capital. पुनर्निर्गमन की एक ही एंट्री करनी है, निर्गमन की तरह आठ या छह एंट्रियां नहीं करनी है। वहां पैसा किश्तों में लिया जाता था, यहां पैसा सारा एक साथ होगा। अगर सममूल्य पर करें तो bank account debit to share capital, क्यों, कारण समझाना चाहूंगा। कंपनी पुनः निर्गमन कर रही है तो कंपनी के पास पैसा आएगा तो बैंक अकाउंट को डेबिट और कंपनी की अंश पूंजी वापस से बढ़ेगी। कैसे? निर्गमन किया तब आपने शेयर कैपिटल को क्रेडिट किया क्योंकि अंश पूंजी बढ़ रही थी। हरण किया तो आपने शेयर कैपिटल को डेबिट किया। ध्यान कीजिए, हरण की एंट्री में आप शेयर कैपिटल को डेबिट करते हैं, तो शेयर कैपिटल को डेबिट किया क्योंकि पूंजी कम हो रही थी। पुनः निर्गमन में फिर से पूंजी बढ़ रही है तो आप शेयर कैपिटल को क्रेडिट करेंगे। तो ये तो बात है सममूल्य पर पुनर्निर्गमन करने पर। यदि प्रीमियम पर पुनर्निर्गमन करें तो कंपनी का लाभ है, क्योंकि दस रुपए का अंश आप बारह रुपए या तेरह रुपए या ग्यारह रुपए में जारी कर रहे हैं तो लाभ को काय में क्रेडिट किया जाएगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा। तो क्या एंट्री बनी? Bank account debit to share capital to securities premium. और यदि बट्टे पर पुनर्निर्गमन किया जाए, वेरी इंपॉर्टेंट एंट्री अब तक नहीं आई है क्योंकि निर्गमन बट्टे पर होता ही नहीं है। निर्गमन दो ही तरीके से होता है, सममूल्य या प्रीमियम पर। लेकिन अगर पुनर्निर्गमन की बात की जाए तो वो बट्टे पर किया जा सकता है। Bank account debit forfeited share account debit, यहां पर बट्टे डिस्काउंट की जगह आपको फोरफिटेड शेयर डेबिट करना है और टू शेयर कैपिटल, क्योंकि यहां पर आपको कौन सी राशि लिखनी है, जितनी आपको हानि हो रही है, जितना आप बट्टा दे रहे हैं, वो शेयर फॉरफिटेड में लिखा जाएगा। एक बार फिर से देख लें, सममूल्य पर निर्गमन bank account debit to share capital, premium पर निर्गमन bank account debit to share capital to securities premium, और बट्टे पर bank account debit forfeited share account debit to share capital. तीनों में ही, तीनों ही कंडीशन में बैंक को डेबिट और शेयर कैपिटल को क्रेडिट है। शॉर्ट एंड स्वीट। अगर प्रीमियम पर निर्गमन है तो प्रीमियम लाभ है, उसे क्रेडिट करेंगे, और अगर बट्टे पर निर्गमन है तो हानि है तो शेयर फॉरफिटेड अकाउंट को डेबिट करेंगे। और बट्टे के पुनर्निर्गमन के पश्चात शेयर फॉरफिटेड में अगर कोई शेष बचता है तो उसे कौन से खाते में लेकर जाते हैं? पूंजी संचय खाते में लेकर जाते हैं। ये हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसकी एंट्री होगी share forfeited account debit to capital reserve. ये आपका पुनर्निर्गमन पूरा हुआ। आइए समझने के लिए उदाहरण संख्या 16। पोली प्लास्टिक लिमिटेड के संचालकों ने 100 रुपए वाले प्रत्येक के दो सौ दो सौ समता अंशों को द्वितीय और अंतिम मांग 30 रुपए प्रति अंश का भुगतान न होने के कारण जब्त करने का निर्णय लिया। हाँ जी, पोली लिमिटेड नाम की कंपनी है जिसका कोई अंशधारी है, जिसके पास अंश कितने हैं 200 और एक अंश कितने का है 100 रुपए का। उस अंशधारी ने फाइनल कॉल जो है 30 रुपए की, उसका भुगतान नहीं किया, कंपनी ने हरण करने का निर्णय ले लिया। इन अंशों में से 150 अंश मोहित को 60 रुपए प्रति अंश, जबकि एक अंश का अंकित मूल्य कितना है 100 रुपए। इसका मतलब आप जो पुनः ये पुनः निर्गमन कर रहे हैं, पहले आपने हरण किया किसके अंशों का, आपने हरण किया 30 रुपए जो नहीं चुका रहा है उस अंशधारी के अंशों का हरण किया, और इनमें हरण करने के बाद 150 अंशों को 300 में से 200 में से 150 अंशों को वापस से किसी और को पुनः निर्गमित कर दिया। आइए बात करते हैं, तो आपको यहाँ पर हरण, पुनः निर्गमन और पूंजी संचय तीन प्रविष्टियां करनी है, क्योंकि क्वेश्चन कंप्लीट है ही नहीं। अब ये बताया नहीं रखा कंपनी ने कुल कितने अंश जारी किए, कुछ भी नहीं है, तो तीन, और ऐसे प्रश्न बोर्ड में पूछे जाते हैं, तीन मार्क्स में, चार मार्क्स में इस तरह के प्रश्न आते हैं। तो हरण की प्रविष्टि सुनिएगा। हरण करने की प्रविष्टि का नियम, शेयर कैपिटल को डेबिट, जो किश्त नहीं चुकाई है उसे क्रेडिट, और शेयर फॉरफिटेड को क्रेडिट। तो यहाँ शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट समतांश है, equity share capital account debit to equity share second and final call to share forfeited. फिर से सुने, equity share capital account debit to equity share final call to share forfeited. आपके दिमाग में प्रश्न आ सकता है कि सर कॉल इन एरियर लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं सूचना के भाव में, लेकिन ज्यादा सिंपल यही है कि आप कॉल का नाम प्रयोग करें। तो यहाँ पर सबसे पहले 200 अंशों का आप हरण कर रहे हैं। हरण की तिथि तक मांगी गई राशि, तो आपने पूरा 100 रुपए ही मांग लिया है क्योंकि अंतिम मांग की बात है। तो यहाँ तो आ जाएगा बीस हजार रुपए, फाइनल कॉल में आएगी बकाया मांग, तो बकाया मांग है 200 अंश और कितने रुपए से है, 30 रुपए से, तो शेयर फाइनल कॉल में आ जाएगा 6000 रुपए। और फोरफीचर में आपको हमेशा बताया कि इसमें जब्त राशि लिखी जाती है, वो राशि लिखी जाती है जो अंशधारी ने चुका दी और कंपनी ने हरण करते समय वो राशि रख ली यानी जब्त कर ली, तो अंतर की राशि इसमें आपको डालनी है और वो राशि आ रही है चौदह हजार रुपए। शेयर फोरफिटेड को आप ऊपर नीचे लिख सकते हैं, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि सेकंड कॉल को नीचे लिखना है या वैसे फोरफीचर शेयर अधिकतर एंट्रीज में हमने नीचे ही लिखा है, लेकिन आपकी बुक से ये ऐसे कैसे सॉल्यूशन उठाया गया है, इस कारण ये एंट्री इस तरीके से ऐसे भी ठीक है। तो यहाँ पर ये बात समझ लीजिए कि कंपनी ने इस अंशों के अंशधारी का हरण भी कर लिया है और चौदह हजार रुपए जो वो दे चुका है उसे जब्त कर लिया है। अब कंपनी वापस से इन अंशों को किसी और को पुनर्निर्गमित कर रही है, मोहित को पुनर्निर्गमित कर रही है, लेकिन वो मोहित 200 अंश पूरे नहीं ले रहा, वो कितने अंश ले रहा है, 150 अंश ले रहा है, लेकिन कितने रुपए में ले रहा है, सिर्फ 60 रुपए में, जबकि अंश कितने का है, 100 रुपए का। इसका मतलब आप 40 रुपए का बट्टा दे रहे हैं। बिल्कुल दीजिए 40 रुपए का बट्टा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा टोटल मिलाकर 200 अंशों पर 14,000 से ज्यादा बट्टा नहीं दे सकते। यही तो पिछले आ, उसमें समझाया गया, ये आपको बार-बार बताया गया था कि आप इससे अधिक राशि का बट्टा नहीं दे सकते। तो अंशहरण खाते की जब्त की गई राशि, जब्त की गई राशि कितनी है, 14,000 है, और 14,000 भी कितने अंशों पर है, 200 अंशों पर है। तो 200 अंशों पर आप अधिकतम 14,000 का बट्टा दे सकते हैं। 150 अंशों पर कितना दे सकते हैं वो कैलकुलेशन वाली बात है, अनुपातिक रूप से निकालना होगा। लेकिन अब बात करते हैं पुनर्निर्गमन की एंट्री की। पुनर्निर्गमन में क्या होता है, कंपनी के पास पैसा आता है, इसलिए bank account debit, share capital को क्रेडिट करते हैं टू शेयर कैपिटल, साथ ही साथ यहाँ पर हानि है और उस हानि को किससे पूरा करेंगे, शेयर फॉरफिचर से पूरा करेंगे, तो इसको यहाँ पर डेबिट करेंगे। तो एंट्री क्या बनी, bank account debit, share forfeited account debit to share capital. Bank में लिख दीजिए डेढ़ सौ गुणा साठ, शेयर फॉरफिटेड में लिख दीजिए डेढ़ सौ इंटू चालीस, तो यहां तो आ जाएगा नौ हजार रुपए और यहां पर आ जाएगा छह हजार रुपए और यहां पर आ जाएगा पंद्रह हजार रुपए। अब अगर अंशहरण खाते में कोई राशि शेष बचती है तो कैपिटल रिजर्व में जाएगी। तो अगर आप शेयर फॉरफीचर में देखते हैं तो इसमें चौदह हजार रुपए का शेष था, लेकिन हमने बट्टा कितना दिया, छह हजार रुपए। अगर नॉर्मल मैथमेटिक्स से निकालते हैं तो आपको पता लगता है कि सब इसमें आठ हजार रुपए शेष बचे हुए हैं, जिसको ले जाने की एंट्री होगी share forfeited account debit to capital reserve. लेकिन एक सावधानी रखनी है स्टूडेंट्स, कैपिटल रिजर्व में पैसा ले जाने के लिए मुख्य शर्त यह है कि संपूर्ण अंश पुनः निर्गमित हो गए हों। आपने हरण कितने किए, आपने हरण जो अंश किए हैं वो हैं 200, और आपने पुनः निर्गमित कितने किए, आपने पुनः निर्गमित किए हैं मात्र 150। तो पैसा कैपिटल रिजर्व में तो जाएगा, लेकिन केवल उन्हीं अंशों का जाएगा जो कि पुनः निर्गमित हो चुके हैं। आइए इसके लिए एक वर्किंग नोट तैयार करते हैं। वर्किंग नोट इस तरह से बनाएंगे, 200 अंशों की कुल जब्त राशि कितनी है? 14,000। लेकिन आपने पुनः निर्गमित कितने किए हैं? आपने पुनः निर्गमित किए हैं कितने? 150 अंश। तो 150 का निकालते हैं। अगर 150 अंशों का निकालें तो 14,000 राशि है कितने अंशों की? 200 अंशों की। तो 150 की कितनी होगी स्टूडेंट्स? तो 150 की जो राशि होगी वो हो जाएगी 10,500। इस कैलकुलेशन को सॉल्व करने पर हमको पता लगेगा कि 10,500 जो है वो कुल लाभ हुआ है 150 अंशों का। और पुनर्निर्गमन पर हमने घाटा कितना खाया? तो 150 अंशों पर पुनः निर्गमन का घाटा है 6,000 रुपये। तो वास्तव में कैपिटल रिजर्व में ले जाना होगा कितना? 4,500 रुपये। आपको समझ में आया होगा। एक बार फिर से समझें, जो 14,000 है वो 200 अंशों का जब्त की राशि है, 200 अंशों पर अपन ने जब्त की है। अगर आप 200 के 200 अंश जारी कर देते तो इस 14,000 में से घटा के बाकी का पैसा कैपिटल रिजर्व में चला जाता, लेकिन आपने 200 अंश जारी नहीं किए। कैपिटल रिजर्व में पैसा तभी जा सकता है जब अंश पुनर्निर्गमित हो गए। तो 150 अंश पुनर्निर्गमित हो गए। तो हमने अनुपातिक रूप से निकाला कि 14,000 अंश हरण पर फायदा हुआ कितने अंशों पर? 200 पर। तो 150 पर कितना भाई? 200 का भाग देंगे तो एक अंश का निकल आएगा, 150 से गुणा करेंगे तो 150 अंशों का निकल आएगा। तो 10,500 कुल लाभ हुआ 150 अंशों पर और 6,000 का घाटा हुआ 150 अंशों पर, तो बचा कितना? 4,500। उदाहरण संख्या 16 को पूरा करने के बाद अब बात करते हैं उदाहरण संख्या 14 की। हाईलाइट इंडिया लिमिटेड ने 100 रुपए वाले प्रत्येक 30,000 अंशों को 20 रुपए प्रति अंश अधिमूल्यन के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया। 100 रुपए का एक अंश है और 20 रुपए इसमें क्या है? प्रीमियम है। आवेदन पर 40 रुपए, 10 रुपए अधिमूल्यन सहित, 10 रुपए प्रीमियम सहित, बंटन पर 30 रुपए, 10 रुपए अधिमूल्यन सहित। यानी इस बार जो 20 रुपए की प्रीमियम है वो दो टुकड़ों में अलग अलग है। 10 रुपए है बंटन के साथ और 10 रुपए है आवेदन के साथ। प्रथम मांग पर 30 रुपए और द्वितीय मांग, अंतिम मांग पर 20 रुपए। 40,000 अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुए और 35,000 अंशों के आवेदकों को आवेदकों के अंशों का अनुपातिक बंटन किया गया और अतिरिक्त आवेदन राशि को बंटन खाते में उपयोग किया गया। आपने बाजार में जो अंश रखे हैं वो रखे हैं 30,000, आवेदन जो आया है वो 40,000 का आया है, लेकिन वो 30,000 अंश केवल 35,000 अंशों को ही बांटा गया है। इसका मतलब जो 5,000 की एप्लीकेशन है उन्हें कोई अंश नहीं दिए गए हैं, और यदि उन्हें कोई अंश नहीं दिए गए हैं तो उनकी आवेदन राशि उन्हें लौटानी होगी। रोहन, जिससे 600 अंशों का आवंटन प्राप्त हुआ था, बंटन राशि का भुगतान करने में असफल रहा और उसके अंशों को आवंटन के पश्चात क्या कर लिया गया? हरण कर लिया गया। अमन, जिसने 1050 अंशों के लिए आवेदन किया था, शब्द पर ध्यान दें, अमन नाम का एक अंशधारी है जिसने 150 अंशों के लिए आवेदन, यानी इसने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था एक हज़ार पचास अंशों के लिए। और अति अभिदान की स्थिति में मुख्यतः ये ऐसा कम होता है कि अंशधारी जितने अंश माँगता है उसे उतने अंश मिल जाए। और यहाँ पर सभी अंशों को अनुपातिक दिया गया है तो इसे भी एक हजार एक यहाँ पर अगर बात की जाए तो रोहन जिसको 600 अंशों का बंटन प्राप्त होता है, रोहन को 600 अंश मिले हैं, तो आपको कहीं कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अमन जिसने 1050 अंशों के लिए आवेदन किया था, इसका मतलब यह है कि अमन ने 1050 अंश मांगे थे और अति अभिदान में 1050 अंश अमन को नहीं मिले होंगे, क्योंकि यहाँ पर सभी अंशधारियों को अनुपातिक बंटन, तो इसे मिले कितने होंगे उसकी कैलकुलेशन करना आपको सिखाएँगे, क्योंकि सवाल उसी से सॉल्व होगा। प्रथम मांग राशि का भुगतान करने में असफल रहा और उसके अंशों का प्रथम मांग के पश्चात हरण किया है, रोहन के अंशों का बंटन के पश्चात हरण किया है। द्वितीय और अंतिम मांग मांगी गई और द्वितीय मांग पर देय सभी राशि प्राप्त हुई। हरण किए गए अंशों में से हजार अंशों को अस्सी रुपए प्रति अंश के पूर्ण भुगतान पर पुनः निर्गमित किया, जिसमें अमन के सारे अंश शामिल हैं। हाईलाइट लिमिटेड की पुस्तकों में आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियाँ दीजिए। सवाल को एक बार पूरा समझ लीजिए। तीस हजार अंश, सौ रुपए का एक, बीस रुपए प्रीमियम, वो बीस रुपए प्रीमियम दस रुपए आवेदन पर प्राप्त हो रही है, दस रुपए बंटन पर प्राप्त हो रही है, चालीस रुपए का आवेदन है, तीस रुपए का बंटन है, तीस रुपए की प्रथम मांग है और बीस रुपए की अंतिम मांग है। चालीस हजार अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुए हैं तो यह अतिविधान की स्थिति है। पैंतीस हजार अंशों को ही अनुपातिक बंटन किया गया, यानी जो हमारे पास तीस हजार अंश हैं वो हमने पैंतीस हजार अंशधारियों को अनुपातिक तौर पर बांट दिए हैं। इसका मतलब यह है कि पांच हजार अंशधारियों को उनकी एप्लीकेशन मनी वापस लौटानी है और जो ये पैंतीस हजार का जो पैसा बचेगा, एक्स्ट्रा पैसा, वो बंटन में एडजस्ट करना है। रोहन छह सौ अंशों का अंशधारी, उसने आवंटन का भुगतान नहीं किया, इसके आवंटन के बाद हरण हो गया। अमन जिसके, जिसने एक हज़ार पचास अंशों के लिए आवेदन किया था, तो ये अंश निकालने होंगे कि इसने कितने, इसको कितने मिले। उसने प्रथम मांग राशि नहीं चुकाई और उसके अंशों का हरण प्रथम मांग के बाद कर लिया। द्वितीय और अंतिम मांग मांगी गई, सभी ने चुकाई है। हरण जो अंश के हैं उसमें से हजार अंशों को अस्सी रुपए पर बेचा है, जबकि अंश का अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपए। इसका मतलब आपने अंश का पुनर्निर्गमन काय पर किया है, बट्टे पर किया है। तो आइए शुरू करते हैं एंट्री। पहली एंट्री की बात करें तो चालीस हजार अंशों से होगी, चालीस हजार गुणा चालीस, और जब ऐसा आप करेंगे तो ये आता है सोलह लाख रुपए। तो पहली एंट्री होगी bank account debit to share application सोलह लाख रुपए। तो पहली एंट्री में डाल दीजिए bank account debit to share application सोलह लाख। अब इस 16 लाख की अलग-अलग एंट्री सुन लीजिए, क्योंकि हम एक एक, एक एंट्री मिक्स एंट्री करेंगे। तीस हजार अंशों से तो होगी share application account debit to share capital to securities premium, premium इसके साथ है और आपको पता है एप्लीकेशन में अगर प्रीमियम हो तो सेकंड एंट्री में दिखाना है, क्योंकि शेयर कैपिटल वहां पर है। तो तीस हजार अंशों की जो प्रविष्टि होगी वो तो होगी Share application account debit to share capital to securities premium. लौटाने की जो प्रविष्टि होगी वो होगी share application account debit to bank, और समायोजित करने की जो प्रविष्टि होगी वो होगी एक्स्ट्रा पैसा भी तो होगा ना पाँच हजार अंशों का। क्यों होगा पाँच हजार अंशों का? क्योंकि चालीस हजार के आवेदन आए, तीस हजार अंश ही है, तो इसका मतलब दस हजार अंशों का पैसा ज्यादा आ गया है, उसमें से आपने पांच हजार को ही तो वापस किया है, तो पांच हजार पैसों, पांच हजार अंशों का जो पैसा होगा उसे आप बंटन में समायोजित करेंगे, जिसकी एंट्री होगी share application account debit to share allotment. अब जो मैंने तीन एंट्री बोली इनमें सब में कॉमन है शेयर एप्लीकेशन डेबिट, तो मिक्स एंट्री क्या बनेगी? Share application account debit to share capital to securities premium to bank to share allotment. आइए इस एंट्री का आपको अमाउंट समझाते हैं। शेयर एप्लीकेशन में आप पूरे सोलह लाख लिख दीजिए, कैपिटल में आप तीस हजार अंशों का पैसा ट्रांसफर करेंगे तो तीस हजार गुणा तीस, वैसे बंटन चालीस रुपए से, वो एप्लीकेशन चालीस रुपए से, लेकिन यहाँ तीस से गुणा क्यों किया? क्योंकि दस रुपए प्रीमियम है, वो अलग से लिखी जाएगी। तीस हजार गुणा दस, तो ये राशि डाल दीजिए आप। शेयर कैपिटल में नौ लाख रुपए, सिक्योरिटीज प्रीमियम में तीन लाख रुपए, शेयर अलॉटमेंट में और बैंक में कितना पैसा, तो पहले बैंक में डाल दीजिए। बैंक में आएगा पाँच हजार अंशों का आपने पैसा वापस किया है, पाँच हजार इंटू चालीस, तो आप दो लाख रुपए यहां डाल दीजिए। अब टोटल सोलह लाख में से नौ लाख और तीन लाख बारह लाख, बारह लाख और दो लाख चौदह लाख, तो बचे कितने? दो लाख, जो कि बंटन में समायोजित हो जाएंगे। ये यहां तक का काम हो गया। एक ही प्रविष्टि में हमने कैपिटल में भी पैसा ट्रांसफर कर दिया, बंटन में अधिक्य को समायोजित भी कर दिया और आवेदन के आधिक्य को लौटा भी दिया। अब बात करते हैं बंटन की। बंटन कितने रुपए से है? बंटन अगर देखा जाए तो बंटन तीस रुपए से है, जिसमें दस रुपए प्रीमियम है, तो इसकी entry share allotment account debit to share capital to securities premium, तो ये डाल दीजिए आप शेयर अलॉटमेंट तीस हजार गुणा तीस, ये आएगा नौ लाख। तीस हजार गुणा बीस रुपए प्रीमियम में और तीस हजार गुणा दस रुपए सिक्योरिटीज प्रीमियम में, तो ये आ जाएगा छह लाख और साथ ही साथ तीन लाख, जैसा कि किश्त में दिया गया है। क्या दिया गया है कि तीस रुपए का बंटन है जिसमें दस रुपए प्रीमियम है, तो वो हमने कर दिया है। अब अगर हम बात करें तो हमें पता चलता है कि छह सौ अंशों के धारक ने बंटन नहीं चुकाया। आपको पहले भी समझाया गया और फिर समझा रहा हूं, यदि आपने कहीं पर आवेदन का आधिक्य समायोजित किया तो बिल्कुल हमने आवेदन का आधिक्य बंटन में समायोजित किया दो लाख रुपए, और अगर वहीं पर बकाया मांग है तो बकाया मांग गुणा करके सामान्य तरीके से नहीं निकलेगी, बल्कि आपको क्या करना होगा, एक स्पेसिफिक सूत्र लगाना होगा। सूत्र क्या है? वास्तविक प्राप्तयोग्य राशि इंटू बकाया अंश बटा निर्गमित अंश। वास्तविक प्राप्तयोग्य राशि क्या होगी? आपने नौ लाख से बंटन ड्यू किया है और आपने दो लाख रुपए बंटन में समायोजित किए हैं, तो वास्तविक प्राप्तयोग्य राशि होगी सात लाख।
इंटू बकाया अंश जो बंटन नहीं दे रहे 600 बटा निर्गमित अंश जो कि है तीस हजार। तो बंटन की राशि की गणना के लिए आइए सूत्र का प्रयोग करते हैं, जो कि सूत्र है वास्तविक प्राप्त योग्य राशि इंटू बकाया अंश। तो वास्तविक प्राप्त योग्य जो राशि है वो सात लाख है। कैसे? आपने नौ लाख से ड्यू किया है, नौ लाख से बंटन दे है, उसमें दो लाख रुपए आपने समायोजित किए हैं, तो बचे सात लाख बटा बकाया इंटू बकाया अंश छह सौ बटा तीस हजार। जब आप इसे सॉल्व करते हैं तो ये राशि निकल कर आती है चौदह हजार। बंटन पर प्राप्त राशि सात लाख में से चौदह हजार रुपये घटा दीजिए तो आपको प्राप्त होगा छह लाख छियासी हजार रुपये। तो bank account debit to share allotment और वो कर दीजिए आप छह लाख छियासी हजार रुपये से। अब जैसा सवाल में लिखा हुआ है, अगर आप सवाल पे गौर करेंगे, इस अंशधारी ने बंटन नहीं दिया और कंपनी ने यहीं पर इसके अंशों का हरण कर लिया। अगर बात करें हरण के लिए क्या नियम आपको बताया गया था, शेयर कैपिटल को डेबिट, अगर प्रीमियम प्राप्त नहीं हुए तो प्रीमियम भी डेबिट। तो यहाँ पर प्रीमियम बीस रुपए है, जिसमें दस रुपए प्राप्त हो चुकी है और दस रुपए प्राप्त नहीं हुई है, क्योंकि दस रुपए आवेदन के साथ है वो प्राप्त हो चुकी है, और इसने बंटन नहीं चुका है तो प्रीमियम नहीं चुका है तो प्रीमियम को डेबिट करेंगे। जो किश्त नहीं चुकाई उसे क्रेडिट करेंगे, तो यहाँ कौन सी किश्त नहीं चुकाई है, यहाँ अलॉटमेंट नहीं चुका है उसे क्रेडिट करेंगे और शेयर फॉरफिटेड को क्रेडिट करेंगे। तो क्या एंट्री बनी, share capital account debit, securities premium account debit, to share allotment, to share forfeited. तो अगर हरण की प्रविष्टि की बात की जाए तो कुछ आपके सामने हरण की प्रविष्टि कुछ इस तरीके से है। कितने अंश, 600। आप अगर नोट्स को गौर से पढ़ेंगे तो आपको लिखाया गया कि अंश पूंजी में हरण की तिथि तक मांगी गई राशि आती है। तो गौर कीजिएगा स्टूडेंट्स, आपने चालीस रुपए आवेदन पर मांगे हैं और साथ ही साथ तीस रुपए बंटन पर मांगे हैं, टोटल सत्तर रुपए मांग चुके हैं, जिसमें बीस रुपए प्रीमियम। शेयर कैपिटल में अमाउंट डालते समय केवल ये देखा जाता है अंकित मूल्य का कितना मांगा है, यानी प्रीमियम को हमेशा हटाना है, चाहे आपने प्रीमियम को यहाँ डेबिट किया है चाहे नहीं किया है, प्रीमियम तो आपको शेयर कैपिटल में अमाउंट डालते समय तो हटाना ही है। तो अभी तक आपने पचास रुपए मांगे हैं, कितने रुपए मांगे हैं, पचास रुपए मांगे हैं। आप देख सकते हैं सवाल जहां शुरू हो रहा है, ये देखिए पचास रुपए मांगने बाकी हैं, इसका मतलब पचास रुपए मांग लिए हैं अंकित मूल्य में से प्रीमियम को हटाने के बाद। तो छह सौ इंटू पचास तो आप डाल दीजिए प्रीमियम में, तो ये राशि होगी आपकी आ, शेयर कैपिटल में, जिसकी राशि होगी तीस हजार।
सिक्योरिटीज प्रीमियम ये आएगा 600 गुणा 10 ओनली, क्योंकि सिर्फ दस रुपए ही प्रीमियम प्राप्त नहीं हुआ है। बकाया राशि गुणा करके नहीं, अगर आपने सूत्र करके निकाली है तो वो डालनी है। आपने सूत्र से चौदह हज़ार रुपये बकाया राशि निकाली है वो ही डालनी है, और अंतर की राशि डाल दीजिए फॉरफिटेड में। तो जब हम 36 में से चौदह हज़ार घटाएंगे तो ये बचेगा आपके बाईस हज़ार रुपये। रोहन के अंशों का हरण करने के बाद अब बात करते हैं प्रथम मांग की। अगर प्रश्न की शुरुआत में देखा जाए तो प्रथम मांग की राशि इन्होंने बताई है तीस रुपए। अंशों की संख्या है अब तीस हजार में से 600 अंशों का हरण किया जा चुका है। इसका मतलब अब जनता के पास अंशों की संख्या है उनतीस हजार चार सौ। तो जो प्रथम मांग मांगी जाएगी वो मात्र केवल उनतीस हजार चार सौ अंशों पर ही मांगी जाएगी। हमेशा ध्यान रखें, यदि बीच में ही अंशों का हरण कर लिया गया है और हरण के बाद अगर कोई किश्त मांगी जा रही है तो उन अंशों पर किश्त नहीं मांगी जा सकती जिन अंशों का हरण कर लिया गया है। तो उनतीस हजार चार सौ को हम गुणा करेंगे तीस रुपए से, क्योंकि प्रथम मांग दी गई है तीस रुपए से, और जब हम इसको गुणा करते हैं तो ये राशि आती है आठ लाख बयासी हजार रुपए। प्रथम मांग को दे करने की प्रविष्टि होगी share first call account debit to share capital. तो आइए यहां डाल दीजिए आप आठ लाख बयासी हजार रुपए फर्स्ट कॉल में। सवाल को जब आगे पढ़ते हैं तो पता चलता है कि अमन जिसके पास, जिसने एक हजार अंशों के लिए क्या किया है, आवेदन किया है, एक हजार अंशों के लिए आवेदन किया था, प्रथम मांग राशि का भुगतान करने में असफल रहा। अति अभिदान की स्थिति में यदि किसी अंशधारी के साथ ये कहा जाए कि वो इतने अंशों का आवेदक है या फिर उसने इतने अंशों के लिए आवेदन किया था, तो इस बात की पूरी संभावना है कि उसे उतने अंश नहीं मिले होंगे जितने उसने आवेदन किए थे। यहां पर अमन ने एक हज़ार पचास अंशों के लिए आवेदन किया, लेकिन आपको पता है कि चालीस हजार अंशों के लिए आवेदन आने के बाद पांच हजार अंशों को मना करके कंपनी ने पैंतीस हजार अंशों के अंशधारियों को तीस हजार अंशों का बंटन किया है। तो अमन ने एक हज़ार पचास अंश मांगे हैं, तो इसको अंश कितने मिले होंगे पहले उसकी गणना करनी होगी, उसके बाद ही प्रथम मांग की बकाया राशि को निकाला जा सकता है। तो यहां पर अगर बात की जाए तो किस तरीके से निकाला जाएगा, तो पहले आप इस अनुपात को, पूरे अनुपात को समझ लें कि चालीस हजार के आवेदन आए, पांच हजार को अस्वीकृत कर दिया, तो भी पैंतीस हजार आवेदनकर्ताओं को कंपनी ने तीस हजार अंश बांटे हैं। यानी कि अगर पैंतीस हजार और तीस हजार का अनुपात आप निकालते हैं तो वो आता है सात अनुपात छह, यानी कि यदि कोई अंशधारी सात अंश मांगता है तो कंपनी उसे छह अंश प्रोवाइड करवाती है। तो हम इसे पहले गणना कर लेते हैं इसकी। इसका वर्किंग नोट हमने तैयार कर रखा है। अमन को आवंटित अंशों की संख्या किस तरह से कैलकुलेशन होगी, दिए गए अंश ऊपर तीस हजार, कुल आवेदित अंश नीचे पैंतीस हजार, चालीस नहीं रखेंगे क्योंकि पांच हजार को आपने मना कर दिया है। और अमन द्वारा आवेदित अंश कितने हैं, एक हजार पचास, यानी कि पैंतीस हजार आवेदन करने पर तीस हजार अंश कंपनी बांटती है, तो एक हजार पचास का आवेदन करने पर कंपनी कितने अंश बांटेगी। और जब आप इसको सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स तो ये आता है नौ सौ अंश, यानी वास्तव में अमन को नौ सौ अंश मिले हैं। अब इसने प्रथम मांग राशि नहीं चुकाई है तो आप नौ सौ गुणा तीस करेंगे। ये बकाया मांग निकालने का सामान्य तरीका है, जबकि बंटन में हमने बकाया मांग एक अनुपातिक कैलकुलेशन कर कर एक सूत्र लगाकर निकाली है। ऐसा क्यों? आपको शुरू में ही बता दिया गया है कि अति अभिदान की स्थिति में जहां पर आवेदन का आधिक्य समायोजित किया जाता है, अगर वहां पर बकाया मांग हो तो अनुपातिक कैलकुलेशन करनी है। और सभी सवालों में अगर सामान्य सवाल है, सामान्य सवाल से मतलब जहां पर आवेदन का आधिक्य समायोजित नहीं हुआ है तो वहां बकाया मांग आपको नॉर्मल तरीके से निकालनी है। ये कभी भी ना सोचें कि बंटन में सूत्र लगता है। अगर प्रथम मांग में राशि समायोजित होगी तो प्रथम मांग में भी इस कैलकुलेशन को लगाया जा सकता है। कुल मिलाकर जहां पर आधिक्य समायोजित होगा वहां बकाया मांग की कैलकुलेशन होगी, वरना नॉर्मल गुणा करके निकालें तो ये आता है सत्ताईस हजार रुपए। अब बात ये आती है कि आपने जो किश्त को ड्यू किया है वो किया है आठ लाख बयासी हजार से, जैसा कि अभी हमने किया था, उसमें से सत्ताईस हजार रुपये प्राप्त नहीं हुए। इसका मतलब हमें प्राप्त कितने हुए, आठ लाख पचपन हजार रुपए। प्रथम मांग को प्राप्त करने की जो प्रविष्टि की जाएगी वो की जाएगी bank account debit to share first call. तो आइए ये एंट्री हम कर देते हैं, bank account debit to share first call, और इसका अमाउंट होगा आठ लाख पचपन हजार रुपए। सवाल को ध्यान से आप शुरू से पढ़ें। अमन जिसने एक हजार पचास अंशों के लिए आवेदन किया था, कौन सी मांग राशि नहीं चुकाई, प्रथम मांग राशि चुकाने में असफल रहा और उसके अंशों का हरण यहीं पर कर लिया है। एक अंशधारी के अंशों का हरण बंटन के बाद किया और एक का प्रथम मांग के बाद। जब आप इस अंशों के अंशधारी का हरण कर रहे हैं, नौ सौ अंशों का जब हरण कर रहे हैं, तो सबसे पहले ये देखेंगे कि क्या अमन ने प्रीमियम का भुगतान कर दिया। तो बिल्कुल अमन ने प्रीमियम का भुगतान कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि यहां पर प्रीमियम दस रुपए आवेदन के साथ है और दस रुपए बंटन के साथ है, और अमन ने दोनों ही किश्तों को चुका दिया। इसका मतलब हरण के समय प्रीमियम प्राप्त हो चुकी है, तो आपको प्रीमियम को डेबिट नहीं करना है। फिर क्या एंट्री बनेगी? Share capital account debit to share first call to share forfeited. तो आइए हरण की बात करते हैं अब। Share capital account debit to share first call to share forfeited. आपको शेयर कैपिटल को हरण में हमेशा डेबिट करते हैं, शेयर फॉरफिटेड को हमेशा क्रेडिट करते हैं और बीच में उस किश्त का नाम लिखा जाता है जिसका भुगतान नहीं किया, और प्रीमियम को यहाँ पर डेबिट क्यों नहीं किया इसका कारण आपको बता दिया गया। अब बात करते हैं शेयर कैपिटल में राशि, तो 900 गुणा 80, क्यों आएगा 80? आप जिस किश्त के बाद हरण कर रहे हैं वहां तक का पैसा जोड़ लीजिए। आपने आवेदन में मांगे हैं चालीस रुपए, आपने बंटन में मांगे हैं तीस रुपए, आपने प्रथम मांग में मांगे हैं तीस रुपए, टोटल आता है सौ, जिसमें बीस रुपए दस और दस प्रीमियम शामिल है। शेयर कैपिटल में अमाउंट डालते समय हमेशा प्रीमियम को हटाते हैं क्योंकि यहां पर केवल अंकित मूल्य का भाग देखते हैं हमने कितना मांगा। तो हमने किश्तों में मांग तो सौ लिए, लेकिन उसमें से अंकित मूल्य के अभी तक हमने कितने रुपए मांगे हैं, अस्सी रुपए। तो नौ सौ को अस्सी से गुणा कर दें, यहां पर आ जाएगा बहत्तर हजार रुपए। फर्स्ट कॉल की बकाया राशि जो कि आपने निकाली है कितनी, नौ सौ इंटू तीस, जो कि आएगा सत्ताईस हजार रुपए, और फोर फीचर में डाल दें अंतर की राशि जो कि आ रही है पैंतालीस हजार रुपए। बहत्तर हजार में से सत्ताईस हजार घटाकर ये वो राशि है जो कंपनी ने अमन के अंशों की सदस्यता भी समाप्त कर दी और साथ ही साथ अमन पैंतालीस हजार रुपए का भुगतान कर चुका है, वो भी कंपनी ने जब्त कर लिए। आगे का सवाल अगर पढ़ें तो सवाल में लिखा हुआ है कि द्वितीय मांग मांगी गई और द्वितीय मांग पर देय सभी राशि प्राप्त हुई। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात, तीस हजार अंशों में से आप दो अंशों का हरण कर चुके हैं, एक छह सौ और एक नौ सौ। पंद्रह सौ अंशों को घटाने के बाद अब अंशों की संख्या जनता में है अट्ठाईस हजार पाँच सौ। तो अब जो आप प्रथम, अ, वो सॉरी अंतिम मांग जो ड्यू करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस हजार पाँच सौ अंशों पर करेंगे और अट्ठाईस हजार पाँच सौ को गुणा किया जाएगा, अंतिम मांग है बीस रुपए से। जब आप इसको बीस रुपए से ड्यू करते हैं तो आपकी राशि निकल कर आती है पाँच लाख सत्तर हजार रुपए। तो पाँच लाख सत्तर हजार से फाइनल कॉल को ड्यू करेंगे, जिसकी जनरल प्रविष्टि होगी share final call account debit to share capital पाँच लाख सत्तर हजार, और साथ ही साथ पूरा पूरा पैसा प्राप्त हो रहा है क्योंकि फाइनल कॉल में कहीं पर भी कोई बकाया मांग नहीं है, फाइनल कॉल पूरी पूरी प्राप्त हुई है। तो इसके प्राप्त करने की जनरल प्रविष्टि की जाएगी bank account debit to share final call पाँच लाख सत्तर हजार।
इसके बाद अगर बात करें तो सवाल में आगे लिखा हुआ है कि जो आपने अंश हरण कर रखे हैं, हरण किए गए अंशों में से, अब इनकी बात हो रही है, ये जो हरण आपने दो बार किया है, एक रोहन के अंशों का बंटन के बाद और अमन के अंशों का आपने हरण किया है प्रथम मांग के बाद, उन अंशों में से हजार अंश अस्सी रुपए प्रति अंश की दर से पुनः निर्गमित कर दिए। सौ रुपए का एक अंश आपने अस्सी रुपए में जारी कर दिया, इसका मतलब आपने पुनर्निर्गमन काय पर किया है, बट्टे पर किया है। और बट्टा कितना, बीस रुपए, जिसे, जिसमें अमन के सभी अंश शामिल है। बिल्कुल ये बहुत आपको पता होना चाहिए क्योंकि हमने जो पंद्रह सौ अंश जारी किए हैं, सॉरी पंद्रह सौ अंश जो हरण किए हैं उसमें छह सौ अंश रोहन के हैं और नौ सौ अंश अमन के हैं। अब हमने इसमें से एक हज़ार अंश उठाए और अगर एक हज़ार अंश उठाए हैं तो अमन के पूरे 900 जारी किए हैं, तो फिर रोहन के हमने सिर्फ और सिर्फ 100 अंश ही जारी किए हैं और रोहन के 500 अंश अभी भी कंपनी के पास पड़े हुए हैं। चलिए खैर उसका इम्पैक्ट पड़ेगा कैपिटल रिजर्व में। अभी पहले पुनर्निर्गमन की एंट्री बताते हैं। कंपनी के पास पैसा आ रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट, कंपनी की पूंजी बढ़ रही है क्योंकि जब अंश निर्गमित किए जाते हैं तो कंपनी की पूंजी बढ़ती है, तो शेयर कैपिटल को क्रेडिट और साथ ही साथ कंपनी को क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है, जिसके लिए शेयर फॉरफिटेड को डेबिट करेंगे तो एंट्री होगी bank account debit, share forfeited account debit to share capital. Bank में एक हज़ार अंश अस्सी रुपए से जारी हो रहे हैं, एक हज़ार गुणा बीस, बीस हज़ार, तो यहाँ लिख दीजिए अस्सी हज़ार, यहाँ लिख दीजिए बीस हज़ार और यहाँ लिख दीजिए एक लाख। अब बात आती है कैपिटल रिजर्व की। अंशों के पुनर्निर्गमन के पश्चात अंश हरण खाते में यदि कोई राशि बचती है तो उसे पूंजी संचय यानी कि कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ले जाते हैं, लेकिन ज़रूरी बात यह है कि अंशों का पुनर्निर्गमन हो गया हो। अब यहाँ पर पंद्रह सौ में से केवल हज़ार अंशों का ही पुनर्निर्गमन हुआ है, तो पूंजी संचय की गणना कैसे की जाएगी, पहले उसका वर्किंग नोट तैयार करते हैं। पूंजी संचय की गणना अमन के अंशों के हरण पर कुल जब्त राशि, अमन के अंशों के हरण पर कुल जब्त राशि पैंतालीस हज़ार, पूरी राशि ले लेंगे। क्यों ले लेंगे? क्योंकि अमन के सभी अंश पुनः निर्गमित कर दिए गए हैं, जबकि रोहन के सिर्फ 100 अंश पुनर्निर्गमित हुए हैं 600 में से, क्योंकि अमन के 900 और रोहन के 100 मिलकर 1000 अंश हो जाते हैं। तो यहाँ अगर बात की जाए तो अगर मैं बात करूँ तो रोहन के अंशों का जो लाभ है वो है बाईस हज़ार, लेकिन पूरा बाईस हज़ार आप कैपिटल रिजर्व में नहीं ले जा सकते क्योंकि मात्र 100 अंश जारी हुए हैं और जो अंश जारी हुए हैं उन्हीं का पैसा कैपिटल रिजर्व में जाएगा। तो इसको अनुपातिक निकालना होगा। कैसे निकालेंगे? बाईस हज़ार में छह सौ का भाग देंगे और कितने अंशों से गुणा करेंगे? सौ से, क्योंकि पुनर्निर्गमित कितने हुए हैं सौ। और जब इसे आप सॉल्व करते हैं तो ये आता है आपके तीन हज़ार छह सौ छियासठ पॉइंट छियासठ है, जिसे कर देंगे तीन हज़ार छह सौ सड़सठ रुपए। सौ अंशों का फायदा है तीन हज़ार छह सौ सड़सठ। तो आप कैपिटल रिजर्व में मैक्सिमम ये अमाउंट ले जा सकते हैं। पैंतालीस हज़ार और तीन हज़ार छह सौ सड़सठ का टोटल होता है अड़तालीस हज़ार छह सौ सड़सठ रुपये, और आपने पुनः निर्गमन पर जो घाटा खाया है उसकी राशि है बीस हज़ार रुपये। तो इसे घटाने के बाद जो पैसा बचता है वो पैसा कैपिटल रिजर्व में जाता है। तो अब राशि निकल कर आती है अट्ठाईस हज़ार छह सौ सड़सठ रुपये, जिसे कैपिटल रिजर्व में ले जाएंगे और एंट्री होगी share forfeited account debit to capital reserve अट्ठाईस हज़ार छह सौ सड़सठ रुपये। Share forfeited account debit to capital reserve अट्ठाईस हज़ार छह सौ सड़सठ रुपये। उदाहरण संख्या चौदह को पूरा कर लेने के बाद अब बात करते हैं उदाहरण संख्या सत्रह की। एक जनवरी 2014 को एक्स लिमिटेड के संचालकों ने पचास हजार अंशों को दस रुपए प्रति अंश के मूल्य के अंशों को प्रति अंश बारह रुपए पर जनता को क्रय करने के लिए जारी किए। यानी पचास हजार अंश हैं, दस रुपए उनका अंकित मूल्य है, लेकिन आपने दो रुपए प्रीमियम, इट मीन्स बारह रुपए पर उन्हें जारी किया है। आवेदन पर पांच रुपए प्रीमियम सहित, जो दो रुपए प्रीमियम है वो आवेदन के साथ है, और जब आवेदन के साथ प्रीमियम होता है तो प्रविष्टि दो में प्रीमियम को दिखाया जाएगा। आवंटन पर चार रुपए और शेष मांग पर, तो बारह में से नौ रुपए आ चुके हैं तो मांग पर तीन रुपए होंगे। दस फरवरी 2014 को अभिदान सूची बंद कर दी गई। इस दिन तक सत्तर हजार, यह अभिदान सूची बंद कर दी गई, इसका मतलब है कंपनी ने आवेदन लेना बंद कर दिया इस तारीख को। और जब देखा कि इस दिन तक कितने आवेदन आ गए तो सत्तर हजार अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुए, जबकि कंपनी ने बाजार में प्रस्तावित किए पचास हजार अंश। ये अधि अभिदान का प्रश्न है और अधिकतर प्रश्न अधि अभिदान के ही आपको देखने को मिलेंगे। प्राप्त राशि में से चालीस हजार रुपए वापस कर दिए गए और साठ हजार रुपए आवंटन पर देय राशि के का समायोजन बंटन पर किया गया। आपका काम आसान कर दिया गया है स्टूडेंट्स, यहां राशि के हिसाब से ही आपको बता दिया गया है। आपको पता है कि जो आवेदन राशि है वो पांच रुपए है, तो पचास हजार इंटू पांच के हिसाब से आपको ढाई लाख रुपए प्राप्त होने चाहिए, जबकि सत्तर हजार अंशों के आवेदन प्राप्त हुए तो सत्तर हजार इंटू पांच यानी तीन लाख पचास हजार रुपए आपको प्राप्त हुए हैं। एक लाख रुपए अतिरिक्त प्राप्त हुआ। उस एक लाख अतिरिक्त रकम में से चालीस हजार जनता को वापस करना है, यानी शेयर एप्लीकेशन टू बैंक, और साठ हजार रुपए बंटन में एडजस्ट करने हैं, जिसकी एंट्री होगी share application account debit to share allotment. राशि आपको खुद ही ने बता दी है, जिसकी शेष रकम 16 फरवरी 2014 को भुगतान कर दी गई। साठ हजार रुपए बंटन में करने के बाद बाकी जो रकम बंटन की प्राप्त होनी है वो 16 फरवरी को प्राप्त हो गई। सिवाय 500 अंशों के आवंटियों को के सभी अंशधारकों ने 1 मई 2014 को देय मांग राशि का भुगतान कर दिया।
इन अंशों को उनतीस दिसंबर 2014 को जब्त कर लिया गया और 1 नवंबर 2014 को प्रति अंश आठ रुपए पर पुनर्निर्गमित कर दिया। कंपनी की नीति के अनुसार मांग बकाया राशि का खाता नहीं खोलना है। वैसे भी जब तक प्रश्न में सूचना नहीं, हम कॉल इन एरियर अकाउंट नहीं खोलते हैं। सिखाया आपको दोनों तरीके से है। कंपनी की बहियों में अंश पूंजी लेन देन रोजनामचा प्रविष्टियां कीजिए। आपको जनरल एंट्रीज करनी है, सवाल ज्यादा टिपिकल नहीं है, एकदम सिंपल सा सवाल है। सत्तर हजार को पांच से गुणा करेंगे पहली प्रविष्टि के लिए और एंट्री होगी bank account debit to share application, जिसकी राशि होगी तीन लाख पचास हजार रुपए। तो यहां डाल दीजिए तीन लाख पचास हजार रुपए। इसके बाद अगर बात की जाए तो आपको पता है कि तीन लाख पचास हजार में से ढाई लाख रुपए तो शेयर कैपिटल के हैं, क्योंकि पचास हजार अंशों से सेकंड एंट्री हम करते ही हैं, जिसकी एंट्री होगी share application account debit to share capital दो लाख पचास हजार। चालीस हजार रुपए आपको वापस करने हैं, जैसा कि इस प्रश्न में बताया गया है, जिसकी प्रविष्टि होगी share application account debit to bank, और साथ ही साथ साठ हजार रुपए बंटन में समायोजित करने हैं, जिसकी जर्नल प्रविष्टि होगी share application account debit to share allotment. तीनों एंट्रीज में एप्लीकेशन कॉमन है, मिक्स एंट्री बनेगी share application account debit to share capital to, to bank और टू शेयर अलॉटमेंट, लेकिन साथ ही साथ यहां पर प्रीमियम भी है। तो जो सेकंड एंट्री आप करते वो करते share application account debit to share capital to securities premium, क्योंकि इस बार जो प्रीमियम है वो आवेदन के साथ दिए तो प्रीमियम भी क्रेडिट होगा। तो अब एंट्री बनेगी share application account debit to share capital to securities premium to share allotment और टू बैंक। तो आइए शेयर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट, यहाँ पर एंट्री अलग अलग की गई है, अलग अलग आपको समझाने के हिसाब से है। आगे देखिए ये एंट्री लौटाने की यहाँ कर रखी है share application account debit to bank to equity share allotment. आप चाहें तो इसे मिक्स भी कर सकते हैं, यहाँ पर दो एंट्रीज के माध्यम से इसे समझाया गया है। तो आइए फिर बात करते हैं, फिर ये वाली जो प्रविष्टि है अगर आप अलग-अलग कर रहे हैं, लौटाने की और समायोजन की अलग कर रहे हैं, तो फिर सेकंड एंट्री साढ़े तीन लाख रुपए से ना होकर दो लाख पचास हजार से हो जाएगी। तो यहाँ पर आ जाएगा दो लाख पचास हजार रुपए। अब आपको पता है कि पचास हजार अंशों में दो रुपए कैपिटल है, वो सॉरी दो रुपए सिक्योरिटीज प्रीमियम है, तो तीन रुपए शेयर कैपिटल है। तो यहाँ पर राशि कैसे डालेंगे, पचास हजार गुणा तीन और पचास हजार गुणा दो, ये पांच रुपए के हमने टुकड़े कर दिए हैं। तो यहाँ पर एक लाख रुपए और यहाँ पर एक लाख पचास हजार रुपए। और लौटाने की एंट्री और बंटन में समायोजित करने की जो एक लाख रुपए की राशि है, एक लाख रुपए एक्स्ट्रा बच रहा है, वो एक लाख रुपए की आगे एंट्री इन्होंने कर रखी है, अलग कर रखी है, लेकिन हमने अधिकतर सवालों में इसके साथ मिक्स की है तो वो कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हैं इस एंट्री में ये टू बैंक और टू इक्विटी शेयर अलॉटमेंट है, वो आपने कई सवालों में यहाँ पर लिखा है, वो इस तरीके से मिक्स करके एंट्री समझाई गई थी। तो बात करते हैं अब अलग अगर एंट्री करेंगे तो क्या एंट्री होगी, फिर से Share application account debit to bank और टू शेयर अलॉटमेंट। तो आते हैं बात इक्विटी शेयर एप्लीकेशन में एक लाख रुपए लिख दीजिए, क्योंकि एक लाख रुपए अतिरिक्त आया है, उसमें से चालीस हज़ार रुपये रिफंड कर दीजिए जैसा सवाल में बताया गया है, और साठ हज़ार रुपये को क्या कर दीजिए, समायोजित कर दीजिए। समायोजित कर लेने के बाद अब बात करते हैं बंटन को देय करने की। तो बंटन राशि चार रुपए से बताई गई है, तो पचास हजार गुणा चार दो लाख रुपए से बंटन ड्यू किया जाएगा, जिसकी प्रविष्टि होगी equity share allotment account debit to equity share capital, जिसकी राशि होगी दो लाख रुपए। आपने बंटन में जो समायोजन किया है वो किया है साठ हजार रुपए, तो एक लाख चालीस हजार रुपए आपको प्राप्त हो जाएगा, जिसकी प्रविष्टि होगी bank account debit to equity share allotment. बंटन में कहीं पर भी कोई बकाया मांग नहीं है, इसलिए एक लाख चालीस हजार रुपए पूरा पूरा प्राप्त कर लिया जाएगा दो लाख में से साठ हजार रुपए घटाने के बाद। अब बात करते हैं प्रथम मांग की। तो प्रथम मांग स्टूडेंट्स कितने से है? प्रथम मांग अगर सवाल में आप देखेंगे तो प्रथम मांग तीन रुपए से है। प्रथम मांग को ड्यू करने की प्रविष्टि की जाएगी equity share first and final call account debit to equity share capital. तीन रुपए से ड्यू करेंगे तो डेढ़ लाख रुपए आता है, एक लाख पचास हजार रुपए। लेकिन सवाल में आगे लिखा हुआ है कि 500 अंशों के अंशधारियों ने एक मई 2014 को देय मांग राशि यानी मांग राशि का भुगतान नहीं किया है, तो 500 गुणा तीन पंद्रह सौ रुपये घटाएंगे और एक लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ की रुपए की रकम प्राप्त करेंगे, जिसकी जर्नल प्रविष्टि होगी bank account debit to equity share first and final call. यहां तक का सवाल करने के बाद जब आगे सवाल को पढ़ते हैं तो लिखा हुआ है उनतीस दिसंबर 2014 को इन अंशों को क्या कर लिया गया, जब्त कर लिया गया। अगर आप अंशों को जब्त कर रहे हैं तो सबसे पहले आप ये देखेंगे कि आपने अंश काहे पर दिए हैं, तो यहाँ पर कंपनी ने अंश प्रीमियम पर जारी किए हैं। प्रीमियम पर जारी किए गए अंशों को ये देखना होगा कि आप जिसके अंशों का हरण कर रहे हैं उसने प्रीमियम राशि का भुगतान किया है या नहीं किया है। तो यहाँ पर जिन 500 अंशों का हम हरण कर रहे हैं उन्होंने प्रीमियम का भुगतान कर दिया, क्योंकि प्रीमियम आवेदन के साथ है और उन्होंने केवल मांग राशि का भुगतान नहीं किया है। तो प्रीमियम अगर प्राप्त हो गई है तो उसे हरण की प्रविष्टि में नहीं लिया जाएगा। तो एंट्री क्या बनेगी, share capital account debit to share first call to forfeited share. तो आइए हरण की प्रविष्टि करते हैं। Share capital account debit to share forfeited to equity share first and final call. अगर बात की जाए तो 500 को गुणा किया जाएगा दस रुपए से, हरण की तिथि तक मांगी गई राशि पाँच चार तीन, टोटल आपने बारह रुपए मांग लिए। कैपिटल में अमाउंट डालते समय प्रीमियम हमेशा अलग करते हैं, केवल ये देखते हैं कि अंकित मूल्य कितना मांगा, तो अंकित मूल्य हमने पूरा दस रुपए मांग लिया है। पाँच सौ गुणा दस, यहाँ पर डाल दीजिए पाँच हजार, इसमें डालिए बकाया मांग राशि पाँच सौ इंटू कितने रुपए से? तीन रुपए से। तो फर्स्ट कॉल में पंद्रह सौ रुपए और अंतर की राशि पैंतीस सौ रुपए आ जाएगी शेयर फॉरफिटेड में, जो कंपनी द्वारा जब्त की गई राशि है, कंपनी का लाभ है। कंपनी इस पैंतीस सौ रुपए में से अंशों को पुनर्निर्गमित करेगी और अगर कोई घाटा होगा तो इससे पूर्ति करेगी और शेष राशि को कैपिटल रिजर्व में ले जाएगी। तो जैसा कि सवाल में दिया गया है कि आपने इन अंशों को आठ रुपए पर पुनर्निर्गमित कर दिया, जबकि अंश का अंकित मूल्य कितना है? दस रुपए। इसका मतलब दो रुपए का घाटा हुआ है, जिसे हम यहाँ पर शेयर फॉरफिटेड से पूरा करेंगे। पुनः निर्गमन की एंट्री, जब कंपनी अंशों का पुनर्निर्गमन करती है तो कंपनी के पास पैसा आ रहा है। Bank account debit, share forfeited account debit to equity share capital. तो बैंक में आप राशि डाल दीजिए 500 गुणा आठ, चार हजार। शेयर फॉरफिटेड में डाल दीजिए 500 गुणा दो, एक हजार, और टोटल डाल दीजिए पांच हजार। अब बात करते हैं पूंजी संचय। तो पूंजी संचय के लिए आपको कितना फायदा हुआ? पैंतीस सौ। आपको घाटा कितना हुआ? एक हज़ार। पैंतीस सौ में से एक हज़ार पूरे घटाकर सीधा कैपिटलिज्म में ले जा सकते हैं, कहीं कोई अनुपातिक कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। अनुपातिक कैलकुलेशन वहां की जाती है जहां पर हरण अंश किए हों ज्यादा और पुनः निर्गमित किए हों कम। इस सवाल में आपने जितने हरण किए हैं सारे पुनर्निर्गमित कर दिए, तो सीधा सीधा पैंतीस सौ जो लाभ हुआ है उसमें से पुनर्निर्गमन पर जो हजार रुपए घाटा हुआ है उसे घटाने के बाद राशि बचती है पच्चीस सौ रुपए, जिसे कैपिटल रिजर्व में ले जाएंगे और जनरल प्रविष्टि होगी share forfeited account debit to capital reserve. तो यहां पर पच्चीस सौ रुपए कैपिटल रिजर्व में चले जाएंगे। इसी के साथ आपका उदाहरण संख्या सत्रह पूरा होता है। अगले वीडियो में मिलेंगे अगले उदाहरणों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।